मेरी हत्या करना चाहते थे बदमाश पूर्व विधायक एवं भाजपा नेता। चार बार विधायक रहे एवं भाजपा के पूर्व जिलाध्यक्ष बाला प्रसाद अवस्थी के फार्म हाउस पर हुई लाखों रुपए की चोरी के मामले में विधायक ने बड़ा खुलासा करते हुए प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से अपनी जान की हिफाजत की गुहार लगाई है। उन्होंने कहा कि उनके घर में चोरी की घटना को अंजाम देने वाले बदमाश उनकी व उनके पुत्र की हत्या करना चाह रहे थे। नाकाम होने पर उन्होंने चोरी की घटना को अंजाम दिया। पूर्व विधायक एवं भाजपा नेता के इस खुलासे के बाद इलाके में सनसनी फैल गई। सैकड़ों की संख्या में लोग उनके आवास पर पहुंचकर प्रशासन से तत्काल घटना के अनावरण की मांग कर रहे हैं। घटनाक्रम के अनुसार ईशानगर कोतवाली क्षेत्र के बेलतुआ गांव स्थित विधायक के बंगले को निशाना बनाते हुए बदमाश उनके घर से 30 लाख की नकदी सहित लाखों रुपए के जेवर व सामान चुरा ले गए थे। अब पूर्व विधायक ने मुख्यमंत्री को चिट्ठी लिखकर अपनी जान की सुरक्षा की मांग कर डाली। इतना ही नहीं, भाजपा नेता एवं पूर्व विधायक बाला प्रसाद अवस्थी ने कहा कि चोरी की रिपोर्ट पुलिस ने अपनी मर्जी से लिखी, तहरीर के आधार पर लिखी है। वह शुरू से ही अपनी हत्या की आशंका।
चौदह बटे पंद्रह रात को बीस पच्चीस लोगों के करीब ऐसा हमारा अनुमान है जो निशानदेही हमारे बाउंड्री के अंदर है, मिले हैं।
साथ में क्या चाह रहे हैं?
हम महाराज जी से, योगी महाराज जी से ये मांग करते हैं कि एक उच्च स्तरीय जांच कमेटी गठित करके अब इस इस वारदात का खुलासा हो। निश्चित रूप से ये चोरी नहीं थी, हत्या की न डकैती थी, हत्या की एक बहुत बड़ी साजिश थी जिस जिसमें जो है बीस पच्चीस अपराधी हमारे घर के अंदर ऊपर से नीचे तक बाउंड्री के बाहर तक सब मौजूद रहे हैं। उनके निशान आज भी मौजूद हैं, वो पुलिस ने देखे भी हैं। तो हम यही चाहते हैं कि हमारी परिवार की सुरक्षा की जाए और हमारे क्षेत्र के जितने भारतीय जनता पार्टी के ब्लॉक प्रमुख, मंडल अध्यक्ष, बूथ अध्यक्ष, तो सबके सब ये चाहते हैं कि इसकी जो है जांच कमेटी गठित करके खुलासा हो।
क्या लगता है प्रशासन आपकी मदद नहीं कर रहा है?
नहीं, प्रशासन एसपी साहब ने आश्वासन किया है, थोड़ा हमको इनसे कष्ट रहा कोतवाल साहब से, हो सकता है वो भी कर रहे हों, लेकिन हम मांग करते हैं, मांग कर हम आ?
तो अभी तक कोई फॉरेंसिक टीम वगैरह फॉरेंसिक टीम वगैरह कोई आई यहाँ पर? कोई टीम, पुलिस की टीम आई जांच वाँच के लिए?
नई टीम उम आई, टीम आई है, एसपी साहब ने बढ़िया व्यवस्था की है, टीम आई है, एटीएस लगी है।
तो हत्या क्यों लगता है मतलब इस तरीके से?
नहीं, हत्या का इतने लोगों का धावा हमारे घर पर चालीस साल राजनीति, छोटी बड़ी राजनीति में रहे हैं, कौन कहाँ किससे, कौन बदमाश किससे नाराज़ है, क्यों नाराज़ है, हमारे लोगों से कहीं कोई चूक हुई है या वो स्वयं हमसे नाराज़ हैं, तो ये कौन कहाँ का गैंग लाया है, क्या साजिश है, इसका खुलासा होना चाहिए।
तहरीर में आपने चोरी की बात कही थी, उसके बाद ये क्यों?
तहरीर तो आप आपको लड़के ने बता दी कि तहरीर हमको दिखाई नहीं गई है, ना हमको पढ़ाई गई है। बड़े बेटे को जो है, जो हमारे लोकसभा संयोजक हैं उनके साथ बैठे थे, उनकी मर्जी मुताबिक नहीं, और बाकी सीओ साहब ने तहरीर चोरी के अपने आप दब, दबाव बना करके दस नहीं सादे कागज़ पर नहीं लिखाया है दस्तखत कराया है लेकिन दबाव बना कर।
सादे कागज़ पर सिग्नेचर करने की बात है। हाँ हम्म। दबाव। क्या लगता है दबाव क्यों बनाया होगा पुलिस ने इस तरीके से जबकि?
ये चोरी चोरी जो भी रहा हो चोरी का मोटिव जो जैसे रहा हो कि चोरी बदल जाए लेकिन हमारे यहाँ जो हमारी बाउंड्री के अंदर बाउंड्री के अंदर जो आज भी इस समय भी निशान मौजूद है पैरों के चढ़ने के उतरने के और जो कोठी कोठी के अंदर जो है जब पहुँचे हैं हमारा कमरा लाक कर देते उनको दिक्कत नहीं थी बेलन लगा देते वो चोरी का अंजाम दे सकते थे। यदि उस समय बीच उस घटना करने के बीच कोई निकल पड़ता कोई कौन निकल पड़ता लड़का ही था यही निकलता तो ये मारे जाते मारे जाते हम दौड़ते हम भी मारे जाते। तो परिवार की सुरक्षा और केस का खुलासा जांच विशेष जांच टीम से उच्च स्तरीय जांच टीम से हम यही महाराज जी से मांग करते हैं।